जय हिंद फ्रेंड्स एंड नमस्कार viewers, hello and welcome to my youtube channel with the motivationalvideo. Hi, Pankaj Kumar here. Let's begin with motivationalquotes और statement of the day. All great achievements require time. Maya Angelou ji का यह कथन उन सभी युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत साबित हो सकता है। जरा आप इस पर एक बार गौर करके देखिएगा। विश्व में चाहे वह कोई भी उपलब्धि रही हो, कोई भी महान अचीवमेंट्स, उसके लिए समय की आवश्यकता होती है। सभी महान उपलब्धियों के लिए समय की आवश्यकता होती है। आप इस पर विचार करिए। आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कुछ लोग फॉर एग्जांपल के लिए बिल्कुल सरल सा मैं बता रहा हूं, पौधा आपने लगाया, अब ये सोचिए हमें एक दिन में फल की प्राप्ति हो जाए तो एक दिन में हो नहीं सकती, संभव नहीं है। जस्ट वही चीजें अप्लाई अपने एजुकेशन पर कर दीजिए। आप किसी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं या किसी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की या किसी जॉब के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, यदि आप सोच रहे हैं कि मैं एक दिन पढ़ करके किसी ग्रेट अचीवमेंट्स को हासिल कर लूं, तो ये बड़ा इम्पॉसिबल सा लगता है। इस इम्पॉसिबल को पॉसिबल में तभी बदला जा सकता है जब आप उसे एजुकेशन को पढ़ने के लिए अपना रिक्वायर्स करेंगे, टाइम देंगे, उसको समय दीजिए, क्योंकि सभी महान उपलब्धियों के लिए समय की आवश्यकता होती है। वो चाहे कोई भी उपलब्धि हो और चाहे कोई भी परीक्षा हो। तो इसे आप समझें, फल की प्राप्ति एक दिन में केवल नहीं हो सकती। आपकी सफलता की प्राप्ति प्रत्येक दिन आपके लगन से हो सकती हो। मैं हमेशा हर युवाओं को बताता भी हूं, there are life success of three formula based on three words. ध्यान से सुनिए, डिवोशन, डेडिकेशन एंड डिटर्मिनेशन। आपके अंदर आत्मविश्वास, लगन और संघर्ष, अगर यदि ये चीजें हैं तो कोई रोक नहीं सकता। इतना जान लीजिए। तो all great achievements require time. जिन्होंने यह लिखा है Maya Angelou, एक बहुत ही अमेरिकन, फेमस American Poet हैं, memoirist and, uh, civil rights activist हैं। सोचिए, एक महान व्यक्तित्व का यह कहा गया है। तो आप इस पर विचार करें और गौर करें। अगला एक कथन मैं और आपको बता देना चाहता हूं जो बहुत ही इंस्पायर है। ला-, शुरू से लेकर लास्ट तक यह वीडियो देखिएगा, बहुत ही आपको प्रभावित आज होने वाला है। चार कोटेशन मैं बताऊंगा, एक हो गया, दूसरा मैं आपको बता रहा हूं। If you tell the truth you don't need to remember anything. यह कथन Mark Twain के द्वारा कहा गया है। वह कहते हैं कि यदि आप सच बोलते हैं तो आपको कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि सच आप कब बोलेंगे? जब आपके अंदर समझदारी आ जाएगी। सभी चीजों से, एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है, आज सोसाइटी में क्या हो रहा है, तो सच बोलने की क्षमता रखें। सच कड़वा जरूर होता है, लेकिन बहुत ही प्रभावशाली होता है। सोचिए, Mark Twain जी ने जो यह कथन बोला है कि if you tell the truth you need to remember anything. सोचिए, यदि आप सच बोलते हैं तो आपको कुछ याद रखने की जरूरत नहीं होती। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात, ध्यान देने की बात है। Mark Twain जी जो है American Writer हैं, बहुत famous, humorist, entrepreneur, publisher and lecturer. एक महान व्यक्तित्व का यह कथन है। तो आप इसे सच बोलें, असत्य का मार्ग छोड़ दें, क्योंकि सत्य जब आप बोलते हैं ना तो यहाँ अंदर से बोलते हैं, बिल्कुल एकदम एकदम सोच समझ करके बोलते हैं। और सत्य को कभी कोई हरा नहीं सकता। दबाए रखोगे कुछ दिन तक ये है, लेकिन जो सत्य है वो हमेशा बाहर आएगा ही, एक ना एक दिन। अब मैं कुछ अधिकतर युवाओं को देखता हूँ, तमाम जिन्हें ये लगता है कि जो अधिकतर कुछ युवा हैं गुस्सा बहुत करते हैं, यह बहुत ही आपको नुकसानदेह साबित हो सकता है। एक कथन है, मैं बता देना चाहता हूं, फ्रांसिस बेकन का। उन्होंने कहा था, प्रतिशोध लेते समय मनुष्य अपने शत्रु के समान ही क्रूर होता है। समझ रहे हैं ना? प्रतिशोध लेते समय मनुष्य अपने शत्रु के समान ही क्रूर होता है, जबकि उसकी उपेक्षा कर देने पर वह महान बन जाता है। उपेक्षा करने पर वह महान बन जाता है। सोचिए इस बात पर, कथन पर। जब तक आप प्रतिशोध आपके अंदर था तो आप अपने दुश्मन के समान ही क्रूर थे, लेकिन जैसे ही आप उसकी उपेक्षा कर देते हैं तो आपका विचार, आपका व्यक्तित्व इस समाज के लिए, इस देश के लिए, समस्त संसार के लिए एक महान सा हो जाता है। आपके पास एक तरीके से समझ में नहीं आती आपको कि हमारे पास अचीवमेंट, लेकिन वह आपके अंदर एक ग्रेट अचीवमेंट, अचीवमेंट्स के लिए आपको अग्रसर करती है इस समस्त विश्व के लिए। तो आप इस पर विचार कीजिए, वास्तव में आपको बहुत ही प्रभावशाली लगेगा। और एक लास्ट कथन मैं आज कहना चाहता हूं, सबसे प्रभावशाली इसी के ऊपर बेस्ड है कि आप गुस्सा जो करते हैं उस गुस्से को काबू में कैसे रखें, वास्तव में उसका इफेक्ट क्या है, शांत रहना आपके लिए क्या महत्वपूर्ण हो सकता है। आज मैं अमर उजाला न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, उसमें संपादकीय पेज में एक प्रवाह नामक पेज होता है, आता है मंगलवार के दिन आप देखेंगे, तो उसमें दिया था एक बहुत ही फेमस ब्रिटिश फिलोसफर हैं जेम्स एलन। जेम्स एलन ने कहा था, मनुष्य जितना शांत होता है उसका प्रभाव, उसकी सफलता वह शक्ति उतनी ही अधिक होती है। सोचिए एकदम ध्यान से, आप जितना पीसफुल माइंड के आप होंगे, आपका बिहेवियर और आपकी सक्सेस एंड आपका पावर उतनी ही अधिक होगी। एक बार और मैं एक कोटेशन बोल दे रहा हूं, मनुष्य जितना शांत होता है उसका प्रभाव, उसकी सफलता व शक्ति उतनी ही अधिक होती है। अब आप विचार करिए इस पे। तो वास्तव में ये चारों कोटेशन जो मैंने आज बताए, ये मेरे ऊपर खुद ऐसा प्रभाव डाले हैं, मैं ये समझता हूं, इसीलिए मैंने आपको इस चीज से अवेयर किया। तो आप अपने जीवन में ग्रेट अचीवमेंट्स के लिए, ग्रेट अचीवमेंट्स के लिए समय दीजिए कंटिन्यूअसली। और दूसरा कोटेशन जो हमने बात की आपके लिए, जो है सत्य बोलिए हमेशा। और तीसरा, गुस्सा छोड़ दीजिए। और चौथा, बिल्कुल जीवन में शांत रहिए। ये निश्चित तौर पर मैं बता रहा हूं, अगर न परिवर्तन हो जाए तो मेरा नाम भी Pankaj Kumar नहीं। आप जीवन में इसे अपने जीवन में अपने अनुसार, अपने लाइफ के अनुसार अनुसरण करिए, क्योंकि सबका जीवन एक जैसा नहीं होता। सभी के जीवन में संघर्ष और सफलता भरी चीजें हैं, और जिस मनुष्य के जीवन में संघर्ष नाम की चीज ना हो, उसका जीवन बिल्कुल निरर्थक समान है। तो आप इस पर गौर करें, और निश्चित है मैं बता रहा हूं, अगर ये तीनों चारों कोटेशन आपके ऊपर प्रभाव न डालें तो मेरा नाम Pankaj Kumar नहीं। तो इसी तरीके की motivationalvideo को देखने के लिए आप मेरे youtube channel को सब्सक्राइब करें, like करें, share करें और bell icon को प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और ये वीडियो उन सभी को भेजिए और सभी को जागरूक करिए जिनसे उनके अंदर एक अलग एनर्जेटिक आए, अलग ऊर्जा आए। इससे मेरा जीवन सार्थक होगा और आपका भी। तब फिर, तब तक के लिए फिर मिलेंगे हम किस, किसी नए वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat। Wish you all the best with Pankaj Kumar.